Hello dear students, welcome back to my studymatedelhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग बात करने वाले हैं आकलन कार्यपत्रक 10 यानी कि assessment worksheet नंबर 10, जो क्लास एट्थ के सामाजिक विज्ञान के बच्चों के लिए दिनांक 28 दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल किया गया है। और जो ये असेसमेंट है बच्चों, आपको खुद ही करने होते हैं। अगर कहीं से कोई दिक्कत आती है तो इस वीडियो का तभी सहारा लें। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करना न भूलें। आइए आगे बढ़ते हैं। जो प्रश्न है वो स्रोत पर आधारित है, तो आइए उस स्रोत को हम लोग देखते हैं। और ये असेसमेंट जो है कुल 20 नंबर के रहेंगे। तो शुरुआत के चार प्रश्न आपके एक एक अंक के रहेंगे। स्रोत को आइए देखते हैं। कृषि आधारित उद्योग कच्चे माल के रूप में वनस्पति और जंतु आधारित उत्पादों का उपयोग करते हैं। जो कृषि आधारित उद्योग हैं, कृषि पर आधारित उद्योग हैं, वो कच्चे माल के रूप में वनस्पतियों को और जंतु के आधारित जो उत्पाद हैं उनका प्रयोग करते हैं। खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद और चर्म उद्योग कृषि आधारित उद्योग के उदाहरण हैं। जो कृषि आधारित उद्योग हैं उनमें से आते हैं जैसे खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद और चर्म उद्योग। खनिज आधारित उद्योग प्राथमिक उद्योग है जो खनिज अयस्कों का उपयोग कच्चे रूप में करते हैं। जो खनिज आधारित उद्योग हैं वो भी प्राथमिक उद्योग के अंतर्गत आते हैं और वे कच्चे माल के रूप में खनिज अयस्कों का प्रयोग करते हैं और इन उद्योगों के उत्पाद अन्य उद्योगों का पोषण करते हैं। जो प्राथमिक उद्योग हैं वे क्या करते हैं कि जो द्वितीयक तृतीयक उद्योग हैं उनको सामान प्रोवाइड कराते हैं। अयस्क से निर्मित लोहा खनिज आधारित उद्योग का उत्पाद है। यह कई अन्य उत्पादों के विनिर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, जैसे भारी मशीनों, भवन निर्माण सामग्री तथा रेल के डिब्बे बनाने में। समुद्र आधारित उद्योग सागरों और महासागरों से प्राप्त उत्पादों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। समुद्री खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और मत्स्य तेल निर्माण इसके कुछ उदाहरण हैं। वन आधारित उद्योग वनों से प्राप्त उत्पाद का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। लुगदी एवं कागज, औषध रसायन, फर्नीचर और भवन निर्माण वनों से संबंधित उद्योग हैं। जो कागज का उद्योग है, औषधि का उद्योग है, फर्नीचर से संबंधित उद्योग है, ये सब चीज़ें जो है वन के आधार पर वन से संबंधित हैं। ठीक है।
आइए अब देखते हैं आगे। पहला प्रश्न है, लोहा इस्पात उद्योग किस प्रकार के उद्योग का उदाहरण है? तो ऑप्शन है इसमें कृषि आधारित, बी है खनिज आधारित, सी है वन आधारित और डी है समुद्र आधारित। तो इसमें जो बी ऑप्शन है खनिज आधारित, ये सही हो जाएगा। जो दूसरा प्रश्न है, कागज उद्योग किस प्रकार के उद्योग का उदाहरण है? तो बच्चों कागज उद्योग इसमें ऑप्शन दे रखा है समुद्र आधारित, कृषि आधारित, खनिज आधारित और वन आधारित। तो इसमें जो कागज उद्योग है वो आपका वन पर आधारित है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, डी ऑप्शन को सही कर लेना है। और तीसरा प्रश्न है, मत्स्य तेल निर्माण उद्योग किस प्रकार के उद्योग का उदाहरण है? तो इसमें ऑप्शन है वन आधारित, समुद्र आधारित, कृषि आधारित, खनिज आधारित। तो इसमें जो मत्स्य तेल निर्माण जो है वो मछलियों से ही निर्माण होता है, तो ये समुद्र से आधारित है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपको सही करना होगा। चौथा प्रश्न है, डेयरी उत्पाद किस प्रकार के उद्योग का उदाहरण है? ऑप्शन है खनिज आधारित, वन आधारित, समुद्र आधारित, कृषि आधारित। तो जो डेयरी उत्पाद है वो कृषि पर आधारित उद्योग है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन को आपको सही करना है। बच्चों इसके आगे जो प्रश्न है वे लिखित में है। पांचवा, छठा, सातवां प्रश्न दो दो नंबर के रहेंगे, आठवां, नौवां प्रश्न तीन तीन अंक के और दसवां प्रश्न जो है, अंतिम प्रश्न जो होगा वो चार अंक के रहेंगे। तो आइए बढ़ते हैं आगे। जो पांचवा प्रश्न है वो है लघु आकार के उद्योग के दो उदाहरण बताइए। तो इसमें आप बनाएंगे टोकरी बनाना और मिट्टी के बर्तन बनाना। ठीक है। छठा प्रश्न है, संयुक्त क्षेत्र के उद्योग को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। तो इसमें आप लिखेंगे संयुक्त क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन सरकार और व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह द्वारा किया जाता है, जैसे कि मारुति सुजुकी उद्योग। सातवां प्रश्न रहेगा, निजी क्षेत्र के उद्योग सहकारी क्षेत्र के उद्योग से किस प्रकार भिन्न है? इसमें अंतर आपको बताना है, तो अलग-अलग हम लोग लिख लेंगे। निजी क्षेत्र के उद्योग तो स्वामित्व और संचालन की जिम्मेदारी या तो एक व्यक्ति द्वारा या व्यक्तियों के समूह द्वारा की जाती है। उदाहरण के लिए Reliance Industries, Mahindra Industries, Tata Industries. और सहकारी क्षेत्र में लिखेंगे स्वामित्व के आधार पर स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों या पूर्तिकारों, कामगारों अथवा दोनों के द्वारा किया जाता है। उदाहरण के लिए Anand Milk Union Limited, Sudha Dairy. तो इस तरीके से आपका सातवां प्रश्न का उत्तर ये हो जाएगा। और आठवां प्रश्न है, सूती वस्त्र उद्योग कच्चे माल के आधार पर किस प्रकार के उद्योगों का उदाहरण है? अपने उत्तर के पक्ष में तर्क दीजिए। तो इसमें लिखेंगे सूती वस्त्र उद्योग कच्चे माल के आधार पर कृषि आधारित उद्योग है, क्योंकि सूती वस्त्र के लिए कच्चा माल कपास होता है, जिसके द्वारा सूती वस्त्र बनाया जाता है और यह कपास पौधों से प्राप्त होता है।
तो इस तरीके से आठवें प्रश्न का उत्तर यह हो जाएगा। और नौवां प्रश्न आप लिखेंगे, उसमें सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग किसे कहते हैं, इनकी क्या आवश्यकता है, तो इसमें आप आंसर लिखेंगे स्वामित्व और संचालन की जिम्मेदारी सरकार द्वारा होती है, कम दाम पर विद्युत उपलब्धता, कम लागत पर परिवहन सुविधा और पिछड़े क्षेत्रों में उद्योग स्थापित किए जा सकें, ये इसकी आवश्यकता है। ठीक है, और दसवां प्रश्न है, लघु आकार का उद्योग और बृहद आकार के उद्योग में चार अंतर लिखिए। तो इसमें चार अंतर आपको दिखाने हैं, तो आप अंतर इस तरीके से लिख लेंगे आकार के आधार पर। ठीक है, तो लघु आकार के उद्योग एक तरफ लिखेंगे और दूसरे तरफ बृहद आकार के उद्योग। तो लघु आकार के उद्योग में आप ऐसे लिखेंगे, उत्पादों का निर्माण दस्तकारों द्वारा हाथों से किया जाता है। दूसरा लिखेंगे, जब पूंजी और कम पूंजी और प्रौद्योगिकी का उपयोग होता है। तीसरा लिखेंगे, काम में लगे हुए मजदूरों की अपेक्षाकृत कम संख्या। और डी लिखेंगे, उत्पादन की कम मात्रा। इसमें उदाहरण भी लिख लेंगे, टोकरी बुनाई, मिट्टी के बर्तन, हस्त निर्मित वस्तुएं, रेशम बुनाई, खाद्य प्रसंस्करण आदि। ठीक है, और दूसरे साइड में बृहद आकार के उद्योग में आप लिख लेंगे, पहला उत्पादनों का निर्माण मशीनों द्वारा, दूसरा अधिक पूंजी और नवीन प्रौद्योगिकी का उपयोग, तीसरा लिखेंगे काम में लगे हुए मजदूरों की अपेक्षाकृत कम संख्या, और डी लिखेंगे उत्पादन की अधिक मात्रा। और इसमें उदाहरण में लिख लेंगे लोहा एवं इस्पात उद्योग, ऑटोमोबाइल उद्योग। तो बच्चों इस तरीके से ये असेसमेंट जो कि असेसमेंट नंबर टेन था आपका कंप्लीट होता है। I hope video आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.